बेटी बेटी जल्दी से आजाओ अंदर हालक बहुत सीरियस है सब ठीक हो जाएगा जल्दी करो मैं तीन घंडे से पेन में है लेकिन कोई लगत नहीं हो रही है मरीज की हालत कैसी है बहुत है सीजियस है मैं लगादार पेन कब से शुरू हुआ है तीन घंडे से बच्चे के दिल की धड़कन चेक की तुमने हा हाँ किया मीडियम है क्यों कि शरकत है क्या यस मैं पेन बहुत ज्यादा हो रहा है क्या यह आप यहीं रुकिये माजी फ्लीज वह लड़का अकेला आपने मां के लिए रुका हुआ है उससे क्या बोलूँ समझ में नहीं आ रहा है अगर उसकी मां को कुछ हो गया तो यह जेकी मा को तुम्हें बचाना ही होगा बचाना ही होगा भग्मान मा तुम क्यों रो रही हो कुछ हुआ है क्या मा तुम्हारे रोने की वज़ा यह है ना बोलो ना इसके लिए रो रही थी ना यह तेरा भाई है अरे मा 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 यहां होना क्या हुआ बेटी मा यह कुछ बात नहीं कर रहा है मा मुझे डर लग रहा है मा देखो ना देखाओ मुझे देखो क्या हो गया ऐसे घबराओ मा डॉक्टर के पास चलते हैं चलो कब ठीक होगा डॉक्टर देखें हम कुछ कह नहीं सकते हैं यह जड़ से खत्म होने वाली बीमारी नहीं है इसका मतलब इसका मतलब यह कभी ठीक नहीं होगा क्या यह जिन्दगी पर ऐसा ही रहेगा जैसा कि मैंने आपको बताए इसका परमनेंट इलाज नहीं है हाँ इसकी कुछ सपोर्टिंग मेडिसिन्स जरूर है जिससे बच्चा जिन्दा रहेगा लेकिन इसके देखभाल आपको अच्छी तरह करनी होगी बड़े होने पर परिस्थितियां चाहे जो लेकिन इस पर मानसिक दबाओ ना आने पाए कहने का मतलब यह है कि इस पर आपको फुल अटेंशन देना होगा मानसिक दबाओ बच्चे को मुश्किल में डाल सकता है कियाँ इस प्राइब है सत्या, वन तूसर टू वरी गुद तूसर ए्ष्ब तूसर सिक्स कुद अधू ALL पहले मुझे खाणा किलाओ मा त्यरे भाई को दूद पिला रही हो ना तु खोदी खा ले अगर तुम खाणा किलाओगी तबही मैं खाऊँ गा तरी भाई को भूख लगी है बिटा समजह करो मुना मैं भी तो भूखा हूँ ना मा मुझे खाना खिला तुम एसा है तो रुग्जा इसे दूद पिला कर फिर आती हूं तुम मुझे खिलाओगी या नहीं मा बात को समझा करो मैं इसे दूद पिला रही हूं न कहा ना आती हो तुम नहीं खिलाओगी तुम नहीं खिलाओगी मैं तुम्हें खिलाओगी चलो मेर मुझे कोई नहीं चाहिए चलो बेटा मुन्ना चलो तुम्हारा भाई भीग जाएगा बेटा चलो चल दी क्यों मैं आता हूना तुम जाओ मेरे बगर जाओ गी नहीं क्या मुन्ना मैं तुम दोनों के लिए आई हूँ माते मत बनाओ मुझे सब पता है तुम इसे लेने आई हो इसे लेके जाओ मुन्ना ऐसे बहस मत करो मेरे साथ चलो यहांसे चलो मुझे पता है तुम इसी को प्यार करती हो मुझे नहीं तुम सिर्फ फिजीक अपना बेटा समझती हो यह कैसी बाते कर रहे हो बेजा बारिष हो रही है चलो पहले मुझे नहीं जाना तुम इसे लेकर जाओ है चलो मुझे नहीं जाना तुम जाओ वो तुम्हारा बेटा है न लेके जाओ उसे जाओ स्टिचिंग अच्छे से करो चिकी जी एपटी कंपनी का आउडर रेडी हो गया हां रेडी हो गया है फातिमा वो सब पैक कर दो लांच बोक्स ले लिया हां लिया मा ठीक सचाना मा भाई अभी तक नहीं आए कर दो ओयोँ कर अबना है एच आप आप नहीं चलो चलो आप आप रोकोटाइटरोव में सिया रहा है पाइस त्रहका जाएं सब्सक्राइस कोज नहीं लेट हो जाते हैं प्रॉब्लम क्या है यह हमारे बारे में घलत बात कर रहाता है घलत कहां बोला सची तो बोला है क्या हुआ एक्सिडेंट है कहां हुआ मनोरी कहों का है चक करो जरा हलो हलो यहां पर एक्सिडेंट हुआ हलो नमस्कार साथ सर परेल में एक्सिडेंट हुआ हुँ गार्ट्स अंदर जाकर जेको जी सर जी पुस जीप का पीछा करो यह सर एक्सिडेंट है नमस्ते सर नमस्ते सर आने वाले कुछ दिनों में ग्राम पंचाइट इलेक्शन है पता है ने तुझे? यहां पता है तो उसका क्या? उपर से सिफारिश करवा कर इस इलेक्शन के लिए डियस पी का ट्रांसफर करवाया है चलो अच्छा है पर हुआ क्या वो तो बताओ और एस पी संदर्य पंड़े का ट्रांसफर सेंटरल गौर्मेंट नहीं किया है और यह सब कुछ सेंटरल मिनेस्टर के इंफ्लूइंस से हुआ है और इलेक्शन के ठीक पहले उसने चार्ज लिया है तो ठीक ही है? हम उस मिनेस्टर पर भरोसा नहीं कर सकते हैं इस एरिया में वही होगा जैसा पुलिस चाहती है और पुलिस वाले हमेशा वही करेंगे जैसा मिनिस्टर चाहेगा और रही बात संदर्य पंड़े की तो वो कोई मामूली अफिसर नहीं है भाई, बाहर पुलिस वाले आ हैं आपसे मिलने के लिए मैं तो आपसे मिलने के लिए आने ही वालत है लेकिन आप यहां गए अच्छी बात है तो हम अपनी बात शुरू करें कोई आए या ना आए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे अच्छा लगा इसलिए आया मेरे आने से पहले मेरे बारे में सारी बातें आपको पता चली चुकी होंगी खाना रेडी है क्या इस बार के इलेक्शन में यहां की सारी जिम्मेदारी मेरे हाथों में है बिना मेरी जानकारी के यहां कुछ भी नहीं चलेगा क्या सर मेरे ही घरा कर ऐसी बात कर रहे है क्योंकि इस बारे में जानकारी देने के लिए मुझे यहां आना जरूरी था सूप अब खाना क्या टेस्टी बनाया पुलिस की ड्यूटी यह नहीं कि गलत होने के बाद आए बल कि उन्हें गलती करने से पहले ही रोकना होता है कुछ ऐसा ही सोचता हूँ मैं इस दुनिया को सुधारना मेरा काम नहीं है और ना ही मैं ऐसी कोशिश करता हूँ जब तक मैं यहां इस एरिये के अंदर हूँ कोई गलती नहीं होनी चाहिए भूल कर भी कोई गलती नहीं करने दोंगा यह मेरी ड्यूटी है समझ गया ना सर फिनिश चाह लेजिए सर पापा चंद्रा की भी एक खुबसूरत फैमली है लेकिन मेरी नहीं है उम्मीद करता हूँ यह हमारी आखरी मुलाकात होगी क्योंकि यही ठीक होगा हम दोनों के लिए सर गाड़ी में पैकेज बिला है ओपन करो इसे मास्टर की तो यही है हम पहले इसे चेक करो सर सर एलेक्शन टाइम पर एक रूपया लेकर घूमना भी बहुत मुश्किल है मैं तो सिगरेट के बिना रह नहीं सकता इसलिए मैं पैसे अपने जूते में छुपा कर रखता हूँ उसे भी आपने ढून निकाला ब्रिलियंट सर सर नमक गाओं का नमक है और सर चेकिंग हो गई ना मैं निकल सकता हूँ ना ओके, ओके, ओके मैया, मारी इसको करेक्ट टाइम पर एड्मिट किया है अपरेशन, सक्सेस तक यह एसे रो कियो रहा है, यार वो, सीसर पूछ, क्या हुआ? भाई, आज पहली बार जिंदगी में एक लड़की पटी थी यह कमीना जैसे ही उससे मिला तो इसने उसको बटा लिया मुझे ना इससे कुचल दारू वापसकर अरे क्या कर रहा है अब बता अभी दोस्ती चलेगी जो मिला वो खा लेते हैं और हर जगा बं फोड़ते गुपते हैं देख नहीं रहा है टाइर पंक्चर है हुम है क्या हुआ सच में मुझे स्मेल आई थी चल लेज़ा ने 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 इनकी है क्या इज़त है मेरी अरे लगता है यह मिझे घटिया चाहे पिला रहा है अरे बुदिक यह तो मेकैनिक मनीश के जैसा लग रहा है इसरा ध्यान से देख तो ए भाईया को तीन महेने से ब्याज नहीं दिया यह वही है ना अरे हां भाई देखके घूम के हैं कंफा हुआ है यह जाके पकड़ उसे अभी पकड़ता हूं कंच यह है टुविध्धाव प्राणएं YO यह है वह बलिकिता अर्वे में कि शेखके टो folos यौम में अड़र्या धाक का में ड़र्य हूं मन्ना, मन्ना, है मन्ना, क्यों बे, उसको पकड़ा नहीं, अरे उस मोटे गेंडे को मैं तेरे बरुल से पकड़ने गया था, उसने मार मार के मेरा भूरता बना दिया, नईशद की हालते, खुश है न, चूमत चूमत, गंदा हो जाओंगा, तेरी तो, चल नईशद दिलाता तेरी मेरवानी नहीं चाहिए, बहुत अच्छा क्या तुरे, क्या ये भी, अभी तक बिर्याने भी बैसे पड़ी है, दारु के बोतल भी नहीं कुली, खाना नहीं है ग्या? भर, चल दारु पीत रहें, ए, कितना पीएगा मोटे, फटे का क्या? मेरे बाप ने क्या काय पता है क्या? क्या? जैसे रोज नहाना जरूरी है, वैसे रोज पीना भी जरूरी है, तेरे बाप ने तुझे और कुछ नहीं समझाया था, क्या मीना? ए सुबरा से कहा खोया है कोई बात हो गई है गया इतने दिनों से कितनी लड़कियां देख चुका हूँ उन्हें देखकर कुछ लगा नहीं यार लेकिन जब से उस लड़की को देखा न तब से कुछ-कुछ हो रहा है यार कुछ पता नहीं बहुत यादार है क्यों कि शनी तेरे सर पे है समल जा है अगर तुझे प्यार हो गया ना तो फिर चार दिनों तक खाना पीना भूली जाएगा या मतलब चार दिन बातरूम जाने की ज़रूत नहीं है हम एई मजर्क के मुड में नहीं हूं मै क्या का मैं मॉजा करता हूं थैटर में यह कॉर्नर सिर्पे बैटके जो तू करता ना उसे मज़ा क्याते हैं टा बाज बिलकुल फ्रॉड सहीं का एक लएक पिस असी रुपेका का यह मैंने दोल एकपिस लिए उसमें एकपिस बड़ा एकपिस चोटा निकला मुझे दोखा दे दिया है सब लोग फ्रोड है तुझे खाने के लाओ इस दुनिया दिखता या नहीं जाब देखो चिकन मटन बस मुह में ठूसता ही रहता है मुह है या गटर क्यों प्यार करने वासी ही प्यार को समझ सकते है क्योंकि इसका दो शूरी से होता है क्या कहा छूनी से पता जलता है एक बार उस लड़की को जाके छूँ सिर्फ पे जूता मारेगी बाईक पे जो उसे बेठा के घुमाता है ना वो सब भी छूट जाएगा क्यों बाई तू अपने कटर पे ध्यान दे पहले प्यार शादी के बाद करते थे आज केल प्यार पहले करते हैं शादी बाद में भाई बाई बॉडी बिल्डर के फैशन गया आज केल तो पतले दूबले ही चलते हैं चुप रहे कहा जा रहा है एक लड़की को पहली दफा देखते ही ऐसा लगा जैसे वो मेरे लिए ही जन्मी है तभी मैंने सुचा कि उस लड़की के लिए अपनी जन्दे की नीचावर करतूँगा क्या कहा? उसके प्यार में तु जान देना जाता है क्या? यह प्यार है जो करता है वही जानता है जो सिर्थ देखते हैं या सुनते हैं वो नहीं जानने सत्या दारू पियेंगे क्या बाईया बड़ी चल्दे में कहान आ रहे हो ए चल तुझे क्यों बताओ मैं मुन्ना ये क्या किया तुने क्या क्या किया मैंने कुट्टे को खाना क्यों दिया कुट्टे को खाना खिलाना कोई गलत बात है क्या कुट्टे को खाना दिया वो ठीक है पर अपने भाई का खाना उसे क्यों दे दिया तुने क्यों भूख सिर्फ तेरे बेटे को ही लगती है क्या पिना मतलब क्यों बहस कर रहा है उसकी कॉलेज का टाइम हो रहा है फेर से खाना बनाना पड़ेगा मुझे कोई बात नहीं मा मैं कैंटीन में खालूँगा कैंटीन का खाना अच्छा नहीं होता बेटा कमाल है कितने लोग खाते हैं लेकिन ये भाई साब नहीं खाएंगे चलो चलो एक दिन नहीं खाएगा तो क्या होगा भूका तो नहीं मर जाएगा ना हाँ बोलो भाई क्या हाले जया जय वीरूं ओके जय वीरन ओके ओके कूल आज अपनी बिटिया का बर्थडे है चलो मंदिर हो करा इसा क्या हैपी बर्थ डे कैसे हो सप्या जब हम मंदिर से आजाएंगी तब मैं तुम्हें चॉकलेट दूँदी ठीक है जिजा जरा इधर आइए न तुम चलो जिजा यह लोग हमारे गाउं के हैं खून करना तो समझ लिजे इनके बाए हाथ का काम है इन लोगों को इसलिए बुला लिया कुछ काम रहेगा तो अपने ही काम आएंगे न मैंने कोई ट्रेनिंग धरमशाला नहीं खोली है चलो जाओ वो कोन है वे तेरी जगह पे काम कर रहा है उनका खास है क्या वो यहां ऐसे ही पड़ा हुआ है कोई काम धंदा है नहीं तो जीजा ने रख लिया है कोई नौकर तो चाहिए था ना जीजा को उसके तो बाप का भी कुछ अता पता नहीं है जीजा के रहमो करम पे पल रहा है बचा रहा है लेकिन इतना करीब कैसे है अरे एक बार उसने मेरे जीजा की जान बचाई थी सबसे जीजा उसे अपना चमचा बना के अपने साथ रखते हैं और क्या अरे उसके जैसे तो कितने पड़े रहते हैं जीजा जी के आसपास कभी भी भगा देंगे लेकिन उन्होंने अगर तुझे भगा दिया तो ए वो शिकार है और उसका शिकार मैं ही करूँगा क्या रे बहुत जल्दी आगया तू आज पहली बारी लेट हुआ है ना भाई यह अपना भाई है बहुत ब्यार करता है मुझे अज़ा तू यह बता तू ने उस लड़की को मार दिया लेकिन कानों कान खबर नहीं हुई मैं कामी ऐसा करता हूँ भाई जुहू में खाद्शा हो गया भाई एक आदमी को सत्रह लोगों ने मिलकर मारा भाई एक आदमी को मारने के लिए सत्रह ठारह लोग यह कोई बहादुरी का काम है एक हिम्मत वाला आदमी अकेले कई लोगों को मार सकता है यह सत्रह ठारह की बात कर रहा है ऐसे लोगों ने एक आदमी को मारा इसमें क्या बहादुरी है हलो कौन है तुम जाओ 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 हलो हामनी हामनी बोलो मैं सुन रहाओ हाँ हाँ ठीक है ये निजर्ण भुश है क्या करें इयो बुशे और कितना भुखि dedicate कोई गृता है क्या शोरी बोला थितका कैठया है सोरी बोले तो चलेगा बीृत ettiुशे मैं माता और सॉरी खिलताना 5 चोटी चोटी बातों पर मातना धेकिन थे हुआ है यह क्या पागलपाने मुन्ना चलवाओ मुन्ना यह क्या किया तो इसे तुम खोलोगी या मैं उन पुजारियों को माने के क्या जरूरत है मेरे बात सुनो गरीबों को गरीब और कमजोरों को जो पहले से ही दबे कुछ ले अचा यह बताओ मारने में कोई मरदानगी नहीं बिना वजए क्यों लड़ते रहते हो क्यों वो क्या उखड़ लेगा सामने से लड़ने वाले पर भरोसा किया जा सकता है लेकिन जो पीठ में छूरा भोगते हैं उन पर नहीं किसी दिन फंसे ना तो हलाल कर देगा अच्छा मैं तो डर गया अभी डर नहीं लग रहा ना पर तुम्हारी जिंदेगी में जब कोई आज जाएगी तब तम किस तरह की बाते करोगी यह हम भी देखेंगे इन दोनों की जिम्मेदारी तुम्हें समान ली है मैं अभी आया भाई भाई तो हमी तुम्हें नही है बाते करोगी अक्रटी जिम्हेंगे कि लगी है जिम्हें हम अभाईगी है जिम्हें पर झाल ने ही अई पए मैंश can't be कि अ अंव रτα कि और रे ये ये फोने डेस को ऑफ झाथ ख़, ली वख वखर किर आ, पक्रून से कहां ए यह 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 जो मादा वूसी बतने वो एक हुआ। बतने दो पो एक हुआ। हुआ। सुआ। बतने वो एक हम क्रूप। एए, एए, मारो से, पारो, पारो से वारो, रए, एए, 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 एए! आज, ने गे इसने बेजा चन्दरा, चन्दरा इए लड्म के गिच्ष को जब हुज हुज हुआठों फीजस कबड़ों का रह曲 हुआए हुआए कि आप डाप्स, सेंग यह जाओ जमें न सब्सक्राइब, जो ईय। कर दो जो इसाम एक है जो ज़ी है जाओ, जो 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 जो, जो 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 कि आड़ो, ुआ है, हौज जो यह सबस्ट नहीं किया है सरे लेकिन कोई मुह नहीं खुलेगा मंत्रा मंदिर में आया थे यह तो कनफार्म है हम वहीं साइट पर चल कर देख लेते हैं वह हमें ढूंदते हुए आएगा इसे के आपने अपने साथ नजर उतारने के लिए रखा हुआ है काफी पुरानी बात है मेरी उसकी दुश्मनी दस साल पुरानी है इतने सालों बात वो अटेक करेगा सोचा नहीं था सोचना होगा जीजा सोचना होगा अब आपको मारने के लिए किसी और को भेजेगा वो इस दिन इस हाथ में हथियार उठाया था सिर को उसी दिन गिर्वी रख दिया था लेकिन मुझ पर जिसने भी आँखें उठाई वो जिन्दा नहीं बच्चा वो लोग कुछ नहीं कर पाएंगे बच्चे हैं वो छोड़ दो सबको अरे ऐसे कैसे छोड़ दूंगा उसे जहां भी होगा ढूंड के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा उसके वो कहां है यह तो पता नहीं तो उसे कैसे अपनी पक्वास बंद कर जब जब जरूरत थी तो छुपके बैठा जिससे सिर्फ दूद पीना आता है अगर यह अपना होता तो यह चुप बैठता ग्या और इसे क्या फरक पड़ता है कल मेरी बेहन बिद्वा हो जाएगी तो भाई वो डीसी आपको हर जगा ढून रहा है सर्थ मंदिर में जो कतल हुए हैं वो सिर्फ दो लोग ही कर सकते हैं लेकिन सबसे पहला शक्त मेरे हिसाब से मंत्रा के आदमियों पर ही जा रहा है सर सर्थ मंदिर में जितने भी खून हुए थे वो सब मैंने ही किये हैं सर्थ वो खून मैंने किये हैं यह आवाज कैसी है वहां क्या प्रॉब्लम है बस में चेंज चोरी करने वाले को पब्लिक पकड़ के मार रही है सर्थ अब उन्हें अंदर बुलाओ उन्हें अंदर बेज़ेंगा आए है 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 था इसे जो लाया था हाथ तोर कर लाया था ऐसा है फाइर दिखो सच सच बता बता अब फून करके कोट जाना था यहां पर किवायो तुम लोग मुझे बेकूप बनाते हो तुम लोग किसे बचाना चाहते हो अच्छी तरसे जानता हूँ मैं जिसने तुम लोगों को भेजा है उसे लेने में जरूर आउँगा याद रखना चल्ड़ आसे यहां यहां जो कुछ मंदिर में किया वो मैंने किया सर वो खून मैंने किया है सर ठीक है तो अरेस्ट किजिए सर अरेस्ट नहीं करूंगा जा तुम लेकिन मैं भी तो वांटेड हूँ ना सर तो अरेस्ट किजिए तुम मेरे लिए वांटेड हो इस केस के लिए नहीं जाओ यहां से मैंने वो खून किया है कह रहा हूँ ना तो अरिस्ट कीजिए ना मुझे तो ठीक है मैं तुम्हें अरिस्ट करता हूँ आप खुश सर्थ तूने मारा अन्या उन लोगों को यह ले पकार अगर तुने मारा होगा तो पता चल जाएगा कि तू कातिल हा या नहीं तेरे मारने से अगर मुझे खरो चाहिए तो मैं समझ जाओंगा तो ही कातिल है अरिस्ट कर दूँगा तुझे देख क्या रहा है हाथियार चला रास्ते में कॉलर टैट करके घूमना और हतियार पकड़ने में बहुत फार्क होता है बेटा 15 साल यूपी बिहार जैसी जगों पे पुलिस की ड्यूटी करके आया हूँ यहाँ पर मैं वहाँ पर बड़े बड़े गुंडे बदमाशों मवालियों को धूल चटाईए मैंने तू क्या चीज़ है उनके सामने किस हतियार को कैसे पकड़ना है कैसे चलाना है कहा मारना है सब कुछ जानता हूँ मैं तेरे हतियार पकड़ने इसे में समझ गया कि तू आनाडी है मैं तो आनाडी नहीं हूँ न साब मैं तो आनाडी नहीं हूँ न सार सार उस मंदिर में जिसने खून किया था वो देली कोट में हाजिर हो गया है इस केस को सी आडी को सौप दिया गया है आपने जो सबूत ही कठे किया है वो वहाँ भेज दीजिए वो सारे खून मैंने किये लेकिन आप कुछ नहीं कर पाओगे तम बहुत गलत कर रहे हो मंत्रा बंदूक से निकली हुई गोली नहीं जानती कि वो किसी का जान लेने वाली है या किसी को बख्षने वाली बंदूक को एक नएक दिन चंग लगे जाती है पर गोली अपना काम करके ही रहेगी तुम यहां किसलिए आए चलो आओ कब तक बचेगा मेरे हात्वर मंत्रा से पहले इसे उठाना होगा सर असके नावन की गोली मेरे पास है रीटी है क्या चलते है अब यह प्रेडी नहीं हो आ तुक चला जा अरे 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 तुझा में अंदर बहारा आगा क्या हुआ यह अब तक आया क्यों नहीं अरे मेरा भाई भी तो उसी कॉलिश में पढ़ता है सुपब काम हो गया क्यों रेच चुजे सुबे से एकसरसाइज कर रहा है कहां गिरेगी बिजली मेरी इतनी विज़त मत कर मोटे मुन्ना तुससे कुछ कहना था देवी का से अच्छी तो उसकी फ्रेंड है उसके बारे में कुछ मत बोला क्यों कि वो मेरी जान है तेरी जान कौन है सरन्या कौन वो नाटी वाली पिर वो रम्या बिलकुल क्या कहां किसी भी लड़के को अपनी जिंदगी में 100 लड़कियों पर प्यार आ सकता है वो सब शायद सच भी हो सकते हैं कोई लड़की आकर कहती है तो क्या करें कौन तुम्हारे पास आकर कहा है क्या है लेकिन कड़वा लग रहा है भाई सुन रहे हम लोग आपस में बात कर लेंगे तु खाने पर देहां दे हैं ओके यह तूसे कभ इजार करने माला है यह मैं कैसे कह सकता हूं यार अरे वह जैन कॉलिज में पड़ती है ना तो वहीं जा कि आल अभी बोल डाल अब तुम एक क तुम से सपना जैसा लग रहा है मैं बहुत खुश हूं भाई आज अब है अर्वेन हाइड तुमने अप्रोजेक्ट कंप्लेट कर लिया ना मैंने कर लिया चलों तुमें क्लास में निखाता हूं ठीक है यह कौन है मेरा नाम देविका है मेरा नाम मुना है आप क्या करते हो अब वो में अब फाइनेंस एविका हां जो बुक तुमने पूछी थी वो लाइब्रेरी में है जा के कलेट कर लो ओके सर ओके बाई सियु लेटर अब तुम मुझे रोज चोड़ने आओगे ना चल निकल क्या हुए रे तु तो बड़ा मटक मटक के चल रहा है कल दावत की बिर्यानी बहुत अच्छी थी तो दबा कर खा लिया इस तरह चल रहा हूं जादा खाएगा तो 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 यही हाल होगा करम हमा मार दी सब्सक्राइब अरे भाई सक्सेस सक्सेस अज सुभा मैने उस लड़की से बात की आपात है नंबर लिया क्या पहली बाहर तो मिला उससे तुरंत उससे नंबर लेना बस रहे यार तु शुबे मीटिंग शाम को डेटिंग चल जा यार यार यह यह बेवकु क्लासमेट क्लासमेट सुबह जो कॉलेज में बात कर रही थी ना वही ओके अगले संडे को तुम फ्री हो क्या कमिंग संडे एक मीटिंग है मेरी ओ मीटिंग है ठीक है बाई संडे को मिलते हैं संडे को अंधेरी के पास जो टी शॉप है वही मिलते हैं तुम अपने फ्रेंड्स को भी लेते आना थीक है फ्रेंड्स को सत्या चल्दी चलो ना आवाँ वेलकम तो यू आल हार्टली इन्वाइट फ्रॉम के पिस एस्टेट एंड के पिस बिल्डर्स आपके लिए के पिस बिल्डर्स ने एक योजना बनाई है उस योजना के तहत आप सब कम लागत में अपने लिए घर खरीच सकते हैं यह कौन सा कफी शोट है आप सबों को गर्व होगा कि एक छोटी सी लागत में अपने घर के मालिक बनेंगे वैसे आप मेंसे कितनों के पास घर नहीं है हाथ उठाईए ओ माई गॉड इतने लोग हैं किराय के घर में क्या तकलीफ होती है हम सब को पता है घर की दिवार में किल नहीं ठोक सकते बड़ा समान घर में नहीं ला सकते घर को अपनी मर्जी से सजा नहीं सकते ऐसे रहने का क्या फाइदा अगर आपका अपना खुद का घर होगा तो आप कुछ भी कर सकते हैं ना अपने अपने घर के आणर हो सकते हो अंधेरी से सिर्फ तेरा किलो मेटर दूर अरे मंधेरी से तीन किलो मेटर दूर रहते हैं हमें क्या पागल कुद्टे ने काटा है जो तीरे किलो मेटर दूर जाएंगे जिन जिन लोगों को अपना जीम होम चाहिए वो हमारे रेपरेजेंटेटिव को अपना डॉकुमेंट्स देदें हम उस पे कारवाही करेंगे जॉइन वेद अस और इंजॉआ यूर ड्रीम होम आपका नाम है श्री कांथ मुनी क्या श्री कांथ मुनी श्री मुनी है इजजत से बोलना थोड़ा प्यार से हाँ ठीक है वैसे यहां कब से काम कर रही हो मैं यहां काम नहीं करती फैन के साथ आई हूं मैं आपका दिवाना हो गया हूं आपका नाम सुरेश कुमार चार लोगों को जॉइन किया है ट्रीट नहीं है क्या ट्रीट अब चलो मेरी तरफ से मेरी तरफ से मुझे यकिन नहीं था आप आएंगी तो वकरा बने तो तो ही हलाल होगा ना यहीं चुब बैटना आप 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 तेरा पेट खराब है ना चिकन क्यों खा रहा है ऐसा कुछ नहीं है भाई कल रात को हमने जम कर दारू पी थी ना तुम तो दो पेग में ही टली हो गए थे बाकी बच्ची मुझे पीनी पड़ी ना पूरी दारू खतम करने के बाद मैं बाहर पहलने के लिए निकला और जब मैंने सुसु की तब पता चला के हिट निकल गई अच्छा अब मैं बात कर रहा था तो तुम्हें चूटी कूं काटी एसे खुले दिल से बात करने वाला इंसान मैंने पहले कभी नहीं देखा यूश्व क्यूटी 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 लाब अब यूआ ना ना है कर दो कर दो से अन्यार शाहिरी प्रपोर्स करने से पहले शाहिरी लिखके दे देता हूँ पदो ने, पूत पconstते हो हुआ की की हुआ है अरे नुका हाई वन सेकंड तुम लोग जाओ मैं आती हूं क्या हुआ सत्या क्या है ये शाहरी तुम शाहरी भी लिखते हो नाइस बहुत अची है सूपब को ने तु बार बार कॉलेज में आके लड़कियों को फिल्म दिखा रहा है ये हाथ अटा चल मैं जो बोल रहा हूं तू सुन रहा है ना हाथ अटा मंत्रा का चेला है तो डरा रहा है हमें तेरे पास एक मंत्रा है लेकिन मेरे पास सौ लोग हैं आपने सामने टक्कर करेगा क्या अकेला आया है या सब को लाया है रहा है रहा है प्रेफ कर दो ने ना राउ तर पहोँ था नया आ आ तर है अ अ तर है तर है वह तर है कि जा रहा इडि़कर दो में का रहा है कर दुट कर दो उर रह कर कर, को mai ऩा है बह्या बह्या को चोट चोट मेरे बह्या को करतना कने कैने को बोला था यह फिल्म चल रही है कि रुक क्यों आया है एक इसलिए आया है मेरे remedy की साथ क्या किया तुन्हें मैंने क्या किया में कह रहा है क्या किया मैंने warranty मार इसलिए लेकर गया था इससे अपने साथ जब तु इसे ले गया था तब ही मुझे पता चल गया था कुछ होने वाला है कितनी चोट लगी है इसे देख सिर्फ उसे ही चोट नहीं लगी है मुझे भी लगी है समझी मुझे भी बहुत दर्थ हो रहा है मेरा भी बहुत खुन ब से बदल सकता आज के बाद मेरा एक ही बेटा है और तुझे जहां भी जाना है तुझा सकता है पर मुझे अपना चेहरा मत दिखाना चला जाया से कि मा चल बेटा क्या हुआ इतना गुमसुम क्यों है वह सब छोड़ चल कुछ खाले देख तेरे लिए बिर्यानी लेके आया हूँ अगर हात लगाया तो तोड़ दूगा नाइडू की बिर्यानी है ना पी समेशा कम डालता है वही मैं चेक करने की सोच रहा था ये इसके लिए है चल खाले वह बीच में आया तो माहने मुझे ही टेंशन क्यों ले रहा है बार बार एक ही बात सोच जा रहा है पहले बिर्यानी खा और देख खाने में ज्यादर देर लगाई ना तो इस मोटे को देख ले तेरी बिर्यानी सारा ये खा जाएगा सुन भाई तू देविका के पास जा और अपने प्यार का इजार कर प्यार की शुरुवात होगी न तो जिन्दगी खुबसूरत हो जाएगी क्या सोच रहा है यार देविका से प्यार का इजार करने को डर लग रहा है कैसे बताऊ उसे तु इतना डर क्यों रहा है यार बच्पन में मुझे अपने पापा से बहुत लगाव था जब मैं छे साल का था उसी वक्त वो बिचारी गुजर गये मेरी माने भाई के पैदा होते ही अपना प्यार उस पे निचोर कर दिया और मैं प्यार के लिए तडबता रहा लेकिन मुझे कभी प्यार नहीं मिला मैं उनसे दूर रहा उसके बाद भी मुझे कभी अफेक्शन नहीं मिला पर पहली बार जब मैंने देविका को देखा तो मुझे बहुत अजीब फील हुआ इसका क्या रिजन था मैं नहीं जान था लेकिन मैं उसे बहुत प्यार करने लगा हूँ यार अगर वो नहीं मिली तो मैं जी नहीं पाऊँगा और अगर वो मेरी जिंदेगे में नहीं आ सकी न तो आने वाले किसी भी पल मेरी मौथ हो सकती है यह याद रख लेना बाई कल उसके फ्रेंट के पास जाएंगे और सब कुछ पता लगा लेंगे पहले उसके फ्रेंट को कैसे काविता अपनी है यार अपनी है मुझ जिसके पास होगा हलवा वही खाएगा ना चिकन भी तो खा सकते हैं ना भाई चल रख उसे यह तुम क्या कह रहा है हो देविका तो अर्विन से प्यार करती है अर्विन भी उसे प्यार करता है वो दोनों साथ में कैंटीन गए है कौफी पीने के लिए तुमने उसके सामने जूट क्यों कहा हां मैंने कहा तुम्हें क्या लगता है मैं उसे सब कुछ सच सच बता दूँ सुनो ना अर्विन तुम मेरी खेल करो ना मैं ना लिख लिख के बहुत बोर हो गई हूं तुम लिख दो ना प्लीज मेरे लिए लिख दो ना ओके, कल लिख के दे दूँगा, क्यों अभी क्यों नहीं, आज शंकर एकेडमी के लिए मुझे एक शायरी लिखनी है, उसी में टाइम लग जाएगा, कल लिख के दे दूँगा, हे, शायरी से एक बात याद आई बताती हूँ, तेरे भाईया है न, दिमाग से पैदल है, तेर आरी वज़े से मैंने तारिफ की, किकने घटिया सोच के लोग होते हैं यार, अब तुम्हें बता, उस वक्त मैं क्या करती, तेरे भाईया बिल्कुल जोकर लग रहे थे, तुम्हें पता है, वो तुम्हारे शायरी चुरा के, मुझे इप्रेस करने के कोशिश कर रहे थे, म मुझे, मुणा रुको, मुदा रुको, कहाई चाहरा यार, मुणा रुको, मुणा रुको अरे मुना रुग्जा येविया समाद नंवे समया जया अरे लेकिन यार हमारी बात तो सुन मुना मुना बात समय ने की कुछी का मुना अरे तुम हमारा दोस्ता यार मानता के नुए मुना बोलो अर्विन यहां अकेले में क्यों बुला है मुझे इस तरीके से गुस्सा करना ठीक नहीं है यार पहले असलियत तो जान ले क्या करने जा रहा है तू मेरे भाईया तुमसे प्यार करते हैं ओके तो मैं क्या करूं तुम ही उनके प्यार को अपनाना होगा यह तुम क्या कह रहे हो तुम इसे प्यार नहीं कह सकते अर्विन्द तुम्हारे भाईया को सिर्फ एट्रेक्शन हुआ है और तुम चाहते हो मैं तुम्हारे भाईया से प्यार करने लगू यह मेरी लाइफ है मैं ऐसे किसी से भी प्यार नहीं कर सकती और वो भी तुम्हारे भाईया से चांस ही नहीं है अर्विंद देखो देविका मैं उनके प्यार के लिए तुम्हारे प्यार पढ़ता हूं प्लीज देविका मान जाओ ना यह क्या कर रहे हो तुम पागल हो गए हो क्या नहीं देविका बचपन से ही मेरे भाईया को मेरी वज़ा से बहुत सारी तकलीफें जिलनी पड़ी मैं बचपन से ही उनका प्यार पाने के लिए तरपता रहा मेरी वज़ा से मेरी माने में उन्हें बहुत भला बुरा बुरा है और वो सुचते हैं कि मेरी माँ मुझे जादा प्यार करती है सबकी माँ अपने बच्चों से एक जैसा ही प्यार करती है उसमें उचनीज क्या है क्या हूँ आरविंद तरह सर मैं जिन्दगी के आखरी दिन गिन रहा हूँ बच्पन से ही मेरा दिल कमजोर है ये क्या कहँ रहे हो मैरी इस बिमारिका डॉक्टर के पास कोई नाज नहीं है मुझे मेरी बिमारिका अब एक सिन पहले ही पता चला और मेरी माँ मुझे ये सब बताना ही नहीं चाहते थी और इसे लिए वो मुझे बहुत प्यार करती थी मेरी वजह से मेरी मा का प्यार भी उन्हें नहीं मिला अगर मैं तुम दोने को मिला देता हूं तो मैं उनके लिए कुस्तो कर सकूंगा फिर उसके बाद मैं बहुत ही सुकून से मर सकूंगा प्लीज देविका प्लीज तुमने मुझे यह सब बताके एमोशनल कर दिया यार बट मेरे लिए लाइफ है यार मुझे सोचने के लिए थोड़ा समय चाहिए बैक ऑजुख मुझे लुका बढ़ा बागल हो गया ke county पागल हो गया क्या तुझे समझ में नहीं आती ऐसा होता है यार पापी हूँ बेचारे मेरे भाई को मैं अपने भाई को मैं मारने चला था मा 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 क्या कर रहा है तुझे मुझे माफ कर दो मा बेटा जैसे तुने मा कहा मैं सब कुछ भूल गई बेटा मैंने तुझे माफ कर दिया मेरे तुपर मेरे कर दिया कर दो कर दो कर दो हाँ भाई मुन्ना इसी वक्त मेरे पास आज़ो ठीक आदो है नियू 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 अब क्या हुआ देख मुन्ना अपने भाई और अपनी मा को समझाना इतना नहीं कर सकता जैसे सब कुछ पहले था वैसे ही तो है तो खून खराबा क्यों करता है ऐसा कुछ नहीं भाई जैसे ही आपका फोन आया तो मा का चेहरा पूरा मुर्चा गया था भाई बहुत तकलीफ दे चुकाओं मैं उन्हें लेकिन अब उनको मैं और तकलीफ नहीं देना चाहता भाई मेरे हालात आप समझने की कोशिश करो ना मैं चलता हूं मुन्ना एक मिनिट बाहर तुमने देखा है ना अपने लड़कों को जहां रखते हैं वहीं ले जाकर छोड़ दो ठीक है भाई मैं चलू भाबी अपना खयाल रखना सत्या भाई यह आखरी काम होगा अगर ही आपका अपना भाई होता तो ऐसे बोलता क्या आज वो अपनी मा के लिए आपको अंग उठा दिखा के चला गया है कल वो अपनी मा की बात मान के आपको पकड़वाने की कोशिश भी कर सकता है उसे ऐसा ही मत छोड़ दीजे जीजा और ना बाद में परिशानी होगी अज की फर्स प्राइज विनर है मनी वर्दन फ्राम लोटस एंजिनिरिंग कॉलेज और अप पोईट्री राइटिंग फर्स प्राइज गोस्टू अर्विन और जेन्स कॉलेज अंजिनिरिंग अर्विन तीन सार से तुम ये प्राइज जीतते आ रहे हो आज तुमें हम सब को एक कविता सुनाना होगा पर ऐसी कविता जो पहले न लिखी हो कुछ ऐसा जिसका खयाल तुम्हारे दिल में अभी अभी आया हो ऐसा कुछ सुनाओ खुशी में शामिल होकर मा अपने घम बुला देती है मा जब भी कभी जिंदगी में हमें ठोकर लगे तो फिर याद आती है मा मा, दुनिया की तपिश्ट से सितल चाया देती है मा, खुद चाहे कितनी भी ठकी हो, वो हमें देख के अपनी ठकान भूल जाती है मा, अपने प्यार भरे हाथों से हमारी ठकान मिटाती है मा, बात हो लजीज खाने की, तो याद आती है मा, मैंने अपने पिताजी को कभी नही नहीं उनका प्यार मुझे मिला, मेरे भाई से मुझे मेरे पिता जी का प्यार मिला, मैं अपने भाई से बहुत प्यार करता हूँ, और वो भी मुझे बहुत प्यार करते हैं, भाई, मैं आज जो कुछ भी हूँ, वो सिर्फ आप की वज़े से हूँ, क्योंकि आपने अपने हि कैशे के बढ़ कर दो रेखीं कर्म थे 77 तुझा जान से भी बढ़ कर है तू सभिनु वाई तुले जन दो किमें अपनी तुझञ प्रेवार दू मैं भाई मेरे जान से मैं दो कि जैसे तू पावन करू तुझ पे गुमान जिन्दगी मेरे तू बनके रहता है जान तुझ को कितने सारे दर्ध मैंने है दिये टुहियेदा है जिन्येदा सुखा कि ज्यान कर दो कर दो कि आत एक हो कर दो उन्हाम कर दो नग्वारा एक कर दो माण जारा कर दो ब दो पिता एक हम खार एक हमा चाहिए एक हुए ला भरा है वाई जरा तबिया ठीक नहीं है इसे लिए मैं लेकर आया हूँ कामिनी याओ ये लो एकदम बढ़िया पकाना हाँ कामिनी ये लो एकदम बढ़िया पकाना हाँ इसका घर है पता है ना कुछ पूछ रहा हूँ मैं मुझसे ही चाला की मुझसे हाँ आपको प्रेंस आंतल रहा हूँ किसका घर भाइस में प्रेंस और रहां क्या वाँ प्रेंस है तोलुंग नही है! जडिए एक प्रणुंग नही है! आड़! आड़! ए इदे थाइकूल गारा है! कारदे जगला! वांटेट रावडी की मौद्ड आज चन बट्टा एलियास शनमुक नाथन की लाश आज अजीबों गरीब हालत में पाई गई साथी साथ उनकी बीवी को भी बड़ी बेरहमी से मार दिया गया शनमुक नाथन चन्नेई में रेब और मर्डर जैसे गहर कानूनी काम कर रहा था ये पिछले दस सालों से अंडरग्राउंड था और आज सुबह चन्नेई में मरा हुआ पाया गया इस मामले में F.I.R. दर्ज कर दी गई है और पुलिस आगे की कारवाही कर रही है इस केस के संखले में संदिक लोगों से भी बुश्चा चीजा रही है पुलिस कई दिनों से इस गुनेहगार की कर दाश भी इसकी बात में उन्हें मदरे से कुछ नेट मिली थी और उन्हेंने पूरी चान बीन की मतलब आपके लड़के ने किया मतलब आप ने किया इसे कज़े चोड़ दूसे मेरी बहन का सवाल है हमारे गाव में जब कोई नया तराग बनता न तो उसके कमर में रसी बांद के उसे नदी में छोड़ देते हैं और जब वो डूबने लगता है तो उसकी रसी बकड़ के उसे जोर लगा के बाहर खिच लेते हैं इससे उसकी जान बच जाती है लेकिन ये जिम्मेदारी किसी जिम्मेदार आदमी को ही देनी पड़ती है नहीं तो उसे मरने से नहीं बचाय जा सकता इसलिए पैसो के मामले में कभी भी अपनों पे भरोसा करना चाहिए इसलिए जरूरी है जिजा कि पैसो की बागदोर आप अपने हाथ में रखो क्योंकि आपसे बढ़के उसकी इफाज़त कोई और नहीं कर सकता आज मेरा छोटा भाई सरेंडर हुआ है और जिसने आपको मारने का प्लान बनाया था ना उसे मैंने मार डाला ठीक है मुझे भरोसा हो चुका है अभी भी बोल रहा हूँ जीजा उस मुन्ना को इतनी असानी से जाने मत दीजिये कोई बात नहीं इन लड़कों को अपने साथ रख सकते हो आज से इनका ख्याल रखना है चल ठीक है बाई कर दो दो आज से जाने मत दो आज से जाने मत दोड़कों को अपने साथ बाई कुम लग्च चाट मैंने अपनी जिंदेगी में बहुत लोगों को दुख दिया है लेकिन किसे को धोका नहीं दिया मैंने अपने दिल की बात इस लेटर में लिखी है अगर तुमने पढ़ लिया तो मैं समझ लोगा तुमने मुझे माफ किया और अगर बिना पड़े फैंक दिया तो आगे कभी मैं तुम्हें अपना चेहरा भी नहीं दिखाऊंगा इंस्पेक्टर मनी को बोलो कि मुझसे मिलें सर हाँ जमील नाम का एक human weapon यहां पर आया हुआ है उसका encounter करना है सब उपर से order है सर इस station पर इसे भेज दो ओके सर human weapon मतलब human weapon मतलब एक ऐसा आदमी जो अपने लिए और पैसो के लिए खुन नहीं करता बड़े बड़े लोग जिसे drugs देकर mentally trap कर लेते हैं और उसे अपने लिए इस्तिमाल करते हैं इनके पास basic sense भी नहीं होता they have no sentiments, they have no emotions इनके सामने बच्चा हो या फिर बड़ा अपने target को खत्म करने के लिए कुछ भी करते हैं यह बहुत सारे ऐसे crimes होते हैं जिनका कभी कोई सुराग नहीं मिलता वो इनके दोआरा ही किये जाते हैं they are very dangerous वैसे यह जल्दी नजर नहीं आते मगर इस जमील को पड़ोसी राज की पुलिस ने घूमटे वे देखा है सर वहां से आने वाले सभी छोटे बड़े criminals को मंदर मूर्ति और उसका साला Minister Dora ही सबको आसरा देता है इसके विशे में हम मुन्ना से पूछेंगे तो वही हमें बताएगा उससे पूछने से क्या फाइडा सर मुन्ना अभी मंतरा के साथ नहीं है वो बाहर है तो अभी बताएगा क्या हो सकता है सर पूछना पड़ेगा या सर जुदा करके आप हमारे साथ गेम खिलना चाहते हो ये तो सच है कि मंतरा और मैं जुदा हो चुके हैं लेकिन दुश्मन नहीं है आप जैसा सोच रहे हैं वैसा कुछ नहीं होगा मंतरा को मार देना तो दूर की बात है आप उसे चुबी नहीं सकते मैं तुम्हारे कहने पर नहीं आया बलकि उसके पीछे कुछ वज़य है सुना क्या कहा उसने जुदा है मगर दुश्मन नहीं है अब देखना तुम इनके दूस्ती दुश्मनी में कैसे बदलती है किया सर जुदा करके आप हमारे साथ गेम खिलना चाहते हो ये तो सच है कि मंत्रा और मैं जुदा हो चुके है लेकिन दुश्मन नहीं है मंत्रा को मार देना तो दूर की बात है आप उसे छूबी नहीं सकते शाम होने से पहले उस जमील को मारना होगा कैसे सर डिपार्टमेंट में इमानदारी से काम करने वाले दस ओफिसर्स को यहां पे बुलाओ और उनके साथ मेरी मेटिंग अरेंज करो जमील नाम के हुमन वेपन के बारे में आप लोगों को पताई होगा और इस समय हमारी सीमा में है आज रात को कैसे भी करके हमें उसे उठाना होगा हमारे पास यही एक रास्ता है अगर मैं सही सोच रहा हूँ तो आज रात वो बहार आएगा इस ओपरेशन में हमारे साथ और भी सौ लोग काम करेंगे वो हमारे साथ काम तो करेंगे लेकिन हमारे plan के बारे में, target के बारे में उन्हें कुछ पता नहीं होगा हमारे जितने भी officers होंगे अलग-अलग जगों पे तैनात होंगे लेकिन उन सब को एक instruction फालो करना होगा और उस वक्त मैं control room में बैठ करके सब को एक साथ instruct करोंगा मैं उम्मेद करता हूँ कि कोई भी भूल नहीं होनी चाहिए आगे क्या करना है मैं आप लोगों को रात तक बताऊंगा Most confidential मंत्रा मूर्ती के घर के बाहर हमारी पुलिस को पहरा देने के लिए का हो Ready sir उसके घर के चारो और एक किलो मीटर तक सिर्फ हमारे ही लोग होने चाहिए Okay sir Now listen Everybody should be alert Call team alert sir पहले सत्या का नंबर ब्लॉक करो अब मैं मंत्रा मूर्ती को call करता हूँ क्यों मंत्रा समील को छुपा लेगा तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा क्या बैया जो बात कह रहा हूँ सुन अगर तो मुझे रोक सकता है तो रोक ले अब वही होगा जो बैचा होगा क्या बात है जिजा क्या हुआ कंट्रोल डूम मंत्रा का call record किया न Yes sir मैंने खुद उस मुन्ना को DC के साथ देखा था पर आपको बताया तो आप मान ही नहीं रहे थे अब देखा न यकीन हुआ अगर मैं सही सोच रहा हूँ तो इस वक्त मंत्रा सत्या को फोन करेगा क्या हुआ जी जा कह रहा है नंबर नाटी नियोस तो आप कॉम्बन को वहां से हटाना होगा अब मंत्रा अगला कॉम्बन को करेगा ठीक है मंत्रा पागल नहीं है जो अपने नंबर से फोन करेगा तो अब क्या करें सर जार अपना फोन देना उस एरिया के सारे सिगनल्स को पूरी तरह से जैम कर दो सीगनल ही नहीं मिल रहा इसमें भी नेटवर्क नहीं है इसमें भी नेटवर्क नहीं है तुम लोग अपने फोन चेक करो इसमें भी सिगनल नहीं है इसमें भी नहीं है भाई रुक जाओ जाया फोन रख दो ये सब डीसी का काम है वो हमारे फोन टेप करना वो सिर्फ ड़ा रहा है उसको ऐसे छोड़ दे क्या ऐसे कैसे छोड़ दे उसने कहा है तो वो जरूर करेगा जमील बहार आया वो आएगा, जरूर आएगा यह भई यहां से नौर्ट साइट पांच किलोमेटर की दूरी पर एक पब्लिक फोन बूध है, वहाँ पर जाओ और इस नंबर पर कॉंबन को फोन करो और उससे कहो कि वो बस पकड़ कर तुरम पॉंडिचेरी के लिए निकल ले ठीक है भई जाओ, और सुनो खयाल रखना कि कोई तुम्हारा पीछा न करने पाया ए जया पॉंडिचेरी के दया को कॉंबन के डिटेल्स भेज कर उसे इसी वक्त वही रुखने के लिए कहो जाओ सर वो निकल के जा रहा है किदर जा रहा है? नॉर्थ साइट सर नॉर्थ साइट के टीम को कहो कि उसे फॉलो करें लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि उसे पता नहीं चलना चाहिए लेकिन वो किसी भी तरह से आँखों से ओजल नहीं होना चाहिए बहुत ध्यान से पीछा करना है उसका अगर उसे ज़रा भी शक हुआ तो हमारा प्लैन खत्म हो जाएगा लेकिन दो कर दो झांचल कि पुर्च superiority। सर दो इसकत बीदो बंढ़े तुम पारक्षाक नगो听 पो पुम करो झान ो जिस पब्लिक बूस से वो बात कर रहा है उससे तुरंट टैप करो हाँ सर टैप कर रहा हूँ वो एरिया कौन सा है अंदेरी है सर ए पागल सर उसने पागल बोला वो जमील का पासवर्ड होगा टैप करते रहा हो वहाँ जो भी पास में ATM होगा वहाँ पर जा उसमें से पैसे निकाल और पांडी चिरी जा वहाँ पास में कितने ATM से चार ATM है सर हमारे लोगों को सभी ATM में पहुँचने के लिए बोलो जैसे ही तुम्हें किसी आदमी के उपर शक हो तुरन मुझे बताना I'm coming इता जी ATM के पास लोटिफाइड आदमी आ रहा है सर तर वो एटीम पर आगिया है छोबिटाइड खर शोफ जबताना पागल हलो क्या मंत्रा जमिल को पॉंडिचरी पहुचा दिया क्या अपने टीवी पे देखो जीजा कॉम्बन को पुलिस ने मार दिया चलो चलते हैं ज्राइवर जी जरा गारी साइट में लगाना तो क्या सत्या ठीक हो ना तुमने क्या कहा था कि मंत्रा के साथ साथ उसके किसी आदमी का तुम कुछ नहीं बिगार सकते जमेल का बिगार दिया न मैंने खत्म कर दिया उसे अब तुझे भी मारूंगा और तेरे जो सेलिब्रेट कर रहा है सिर्फ बच्चे ही सेलिब्रेट करते हैं क्या कोई भी किसी भी उम्र में सेलिब्रेट कर सकता है वही मैं कर रहा हूं बुन्ना देख छोटे बच्चों की तरह क्या कर रहा है यह यह सब कर रहा है बस तुम जाके वड़ा फट रेडियो मैं बर्थेडे केक लेकर आता हूं दुकान का नाम बोल दे मैं खुद लेकर आ जाओंगा अपने बर्थेडे पर आप केक लेकर आओंगे कमाल है मैं केक लेकर आओंगा आप सिर्फ केक काटना जो बोल रहा हूं वो सुनना दहुत बारिश हो रही है क्यों इतनी बारिश में जा रहा है अब तो ठीक है ना बाइक की चाभी दीजे बाइक चाहिए अब मैं बाइक अच्छी तरीके से चलाने लग गया हूं आप दीजे ना अरे डर क्यों रहे हैं ? मैं आप से भी जादा स्ट्रांग हूं भईया कुछ नहीं होगा चाभी दीजे ना बनख बवना प्यार से मांग रहा है दे देना बेटा अरे मैं दूर नहीं जाओंगा मा यहीं पास में ही तो है प्लीज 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 मा बोलो ना प्लीज भाया दो ना प्लीज प्लीज भाल दिया जाक जका मुदहाँ हाँ जाओ ना जाओ कर अच। च्ञ्ड़ प्लीज प्लीज धर्ग टे रहिं हाँ इड़ इड़ ँए इसगों आखाता यिस मार्वे सुल्टस अभी उनुटा क्यों फिल्टौ ये फुल्टो कि दो में और में आटा ड्यांट का साट्वीड कर्दें अनुक्त Но क déjà वना कि भीड व्या-णाग ड़ीर हर जारिभ छी इए मेरा भाई अर्वे अर्वे जिन्दगी मैं अपनी तुझ पे बार दो मैं भाई मेरे गंगा के जैसे तू पावन करू तुझ पे गुमान जिन्दगी मैं मेरे तू बन के रहता है जान तुझ को कितने सारे दर्द मैंने दिये जिन्दगी में तुझ जिन्दगी मैं झाओव मैं है बाई मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा भाई मैं तीन नहीं से देख रहा हूँ तुम बहुत दुखी लग रहे हो तुम्हारे भाई का जब फोन हुआ था तो मंत्रा मूर्ती के साले जया की लोगों को यहां देखा था तुम्हें देख के दुख हो रहा था इसलिए तुम्हें बता दिया पर यह बात किसी और को मत बताना भाई बोलो जान तुम्हारे हो रहा हूँ आ रहा हूँ डार्लिंग, रास्ते में ही हूँ अच्छा, तो अभी कहा हूँ और कहा हूँगा, हमेशा वाली जगे पे सूसू कर रहा हूँ पर अच्छा, तुम्हें बतलोगे, जल्दी आओ कौल हो तुम लोग, छोड़ा मुझे कौल हो, छोड़ा मुझे यह क्या करना हो, यह कुछ मोलते हैं चूटाई ऐ मुन्हा, तुह है क्या तुने मजे क्यों उठाया, पहले खोल मुझे मेरे भाई को किस ने मारा क्या कहा तेरी भाई को महड़ा डाला है अब ही ड्रामा मत कर बोल मजाक मत कर मैं तो दू दिन पहले यहां से बाहर गया हुआ था मेरे गाउं में मुझे किby. बांग के रखा है मैंने कब किसी का खून किया मैं नौकरी करता हूं मुझे क्यूं मार रहा है तू मुझे कुछ पता नहीं है मेरे भाई की माउट से में पांगल हो चुका हूं अगर तूने सच नहीं बोला ना तो में तुझे मार डारोगा बोल किसने मार मेरे भाई को बाला है क्यों मारा मुझे पता नहीं मुझे खोल कर तुझा, मुझे कहों जाना है, मेरी बीवी इंतजार कर रही है, मुन्ना मुझे खोल कर जा, मुन्ना कहों नहीं हो, जया अब कहां जा रहे हो जाके, जया को मैं मार डालूँगा, कहां मारोगे, मंतरा के घर जाके मारोगे, मंतरा के घर जाके, जया को कैसे मारोगे, फिर मंतरा तुम्हे छोड़ेगा, तो जया को मैं छोड़ दूँ क्या, कैसी बात कर रहे हो, ऐसे कैसे छोड़ देंगे, अर बिंद के कातिल को मैं अप किसने किया कैसे किया एक कलू तक किसी को नहीं मिलेगा बता स्यक्राइब है मैं एसम साथ लागोई मुझे भाऊ जाला है परिसो पूर्नीमा की रात है आप थे वह Wow मंदिर है न मैं वहां पर जाओंगा जया वहां पर आएगा इसके असले पाल फी होगा कर नेचे वाला मंदिर वहां पर जरूर आएगा एक्दम करर्यक्ट — создanne मर जाए के आ? की है कर दोड़ीघ कि घालवा रा dungeon कि रहे बं raspberry दोड़ी выгляд कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो फब घब अबका जपना जब कर दो को अ अबुalin को भी जब अब़ दो को अ घब कर दो को अब। जाने ऐसे प्लीज मचया आसे सुनिए बचाए ना उसे जाए उसे प्लीज बचाए आप खड़े-खड़े क्या देख रहे हैं जाए उसे बचा कर लाइए आपको मेरी कसा आपने तो बोला था ही आपका साथ देगा अब देखा ना अब भी उसका पक्ष लोगे बोलिये क्या बोलते हैं लेंगे उसका पक्ष खात्म कर तो उसे जाओ मैं मंत्रा के पाँ जा रहा हूँ मंत्रा दुश्मनी करने वालों को बिल्कुल नहीं छोड़ता लेकिन हम लोगों ने उसकी बेटी को ही उठा लिया इसलिए वो हमें छोड़ेगा नहीं मैं जा रहा हूँ उसके पास अइसा वैसा कुछ मत कर जल्दबाजी में लिए फैसले गलत होते हैं हम कुछ सोचेंगे तुम अपनों को साथ लेके दूर चले जाओ उसके बारे में फिर सोच लेंगे अब तक तो मंत्रा के आदमी हमें हर जगा ढून रहे होंगे उनसे बचके कहां जाएंगे हम तू चि मुश्किल में फसेगा तो उसी गाड़ी में बैठकर चित्तूर चला जा कुछ दिन बीतने के बाद मंत्रा का गुस्सा शांत हो जाएगा उसके बाद हम सोचते हैं कि क्या करना है पहले तुम मा को लाके दिविका के घर पे छोड़ दे रात को ठीक दो बज़े तु उसको पस्टॉप पे लेकि आजा मैं वहाँ पर कैसे भी पहुँच जाओंगा ठीक है बाई तुम लोग संभल के जाना हाँ मुन्ना अपना ख्याल रखना है यार संभल के जाना क्यों यार तुझे कुछ हो जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे करेंगे क्या हुआ यहां कि रुक है मुन्ना कहा है मुन्ना यही पराएगा घ्रेट कर दोद्ट के लिए झाल representsहुआ इसक्रण पराएगा यही तो बाल है लाएगागा यही थे पराएगा व्रेट के लिए मैं सब्सक्रण भाईब वराएगा ओराएगा जो दो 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 उन्हाँ जो इसाएगा जो शो परती है आओ आत इसे सुचक। आप आपको प्ताइब करते हैं नहीं जाएं निकालने नहां पाएं जाने मतेना ज़िए ज़िए प्रूँ अब कहा जाएं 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 गळोक करो करो कि अधियाए करो करो कि दो आते हैं घुरे का आते हुआ कभार आते हैं बागे का दो आते हैं मुन्ना अच्छा सुन पहले महा को जितनी जल्दी हो सके महां से लेके जा मंत्रा को बात बता चल गिये तू पहले महां से निकल हालो, हालो यह भाई, क्या हुआ, पाच छोड़ो मेरा, मा, मा, क्या हुआ, मुन्ना मेरी मा के पाच जाके तू अपनी मर्दानगी क्या दिखा रहा है, तू तो मर्द है ना तो भागता क्यों फिर रहा है, चल बोल, तू जहां आने को बोलेगा मैं आउंगा, तू ही बता, मैं ठीक एक घंटे के अंदर एरपोर्ट पहुंच जाऊंगा, मेरी मा को छोड़ दे, आज आना एरपोर्ट, अभी तो तेरी मा को छोड़ रहा हूँ, अगर सुबह तक नहीं आया ना, तो फिर खैर नहीं है तेरी, फोन पकड़, उसको चाने मत जीजा, छोड़ दे, औरत पे क्या मर्दानगी दिखाना, मेरे बेटे ने क्या गलती किया है मुझ नहीं पता, व मैं माफी चाहता हूँ, आपका बेटा, ज्यादे दिन जिन्दा नहीं रहेगा, चलो रहे, सर, वोटी बस्टो पर दो मड़ोर हो गए हैं सर, लोकल इंस्पेक्टर सुधीर को इस्पॉर्ट पर जाने के लिए बोलो, ओके सर, सर, छे साल की बच्ची के साथ रेप करके इसने मार डाला है सर, बच्चे थी वह, तुमने उसे भी, कब लेकर आए इसे, एक गंटा हो गया सर, चार बजे खत्म कर दो इसे, इसकी मौत ही उसका बदला है, वर्दा ऐसे लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता, आदमी के रू सर, छोड़ दीजी सर, अभी तरक चार प्राइवेट केस पड़े हैं, और उसके अलावा, हुमन राइट्स वाले पीछे पड़े हैं, इतनी टेंचन क्यों ले रहे हैं सर, अभी यही किसी राजधानी में हो जाए तो पुरा देश चिलाने लगेगा, और छोटी जगों पे हो जा तो कुछ भी नहीं, क्राइम, क्राइम होता है, चाए वो बड़ी जगह पे होता हो, चाए च्छोटी जगह पे होता हो, आपकी नजर में फर्क होगा, नेकिन मेरी नजर में कोई फर्क नहीं है, मार दो इसे, जो होगा देख लूगा हलो सर वोटी बेश्टॉप में जो मडर हुए है वो मुन्ना ने किया है उसके नाम की बुलेट मेरे पास है साहब मेरे बेटे को बचा लीजिए साहब भगवान के लिए उसे बचा लीजिए मुन्ना की मा है सर मेरे बेटे को अएरपोर्ट के पास उस मंत्री और उसके आदमियों ने मार डाला साहब उसे बचा लेजिए मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ क्यों किसी को मत छोड़ना काट के रख देना मेरे जीने के सारे सपने तूट चुके हैं और तुम भी कितनी बार मैंने आखे बंद की लेकिन अब मुझे वो वो सपने नहीं दिख्या मुझे माफ कर दो देविका मैं तुम से बहुत प्यार करती हूँ मुझे तुमारे साथ सो साल तक जीना है मुझे दुमारे से लो हू वार नहीं प्यारे दो जैजर कर दो भारातो मैंने एारो जोफ प्यार्ट कितनी थ Luckily सवसे दो बंदकर देना मैंने वज ग्यारशते कि वाली उनका टॉटार को प्रॉड थाली कि अ उनका बंग ए बना इंची अ उनका है भाई बाट आलो उसे भाई एक मिनिट मेरी बात तो सुन लो भाई रुख जाना लो हो हुआ च लो हो भाई बाई भाई को सुन हुआ लो बाई गितल भाई लो हुआ हाई भाई बोलाता तुझे एक मिनट मेरी बात्तो सुनो एक मेरी बात्तो सुनो मंत्रा बहीं सुनो तुझे जाए बहाय मेरी एक मनित बात्तो सुनो बहाय मेरी अिपनित बात्तो सुनो बहाय बोल क्या कहना है जाय जो भी हो आप मेरे बड़े भाई हो फिर क्यों किया तुम्हें ऐसा मैं आपको नहीं मारने आया था फिर किसे इस जया को मारने आया था जिजा पुर्णिमा को मंदर चलना है पुजारी जी ने बुलाया है आप चल रहे हैं यहां कुछ लोग लडाई कर रहे हैं आप लोग हमारे साथ चलिए आईए इसको ऐसे देख था रहे है जी जा हाँ बेनी क्या जीजा यह कमीना मुझे मार रहा है और आप खड़े होगे देख रहे हैं मैं तुझे भी जानता हू और इसे भी जानता हूं तुने मुझे पर हाथ उठाया जीजा के सामने मुझे बाते के हिम्भत कैसे हुई जीजा जब भी तुझे भाई कहता था ना तो मेरे कली ज़ल उड़ता था सही मौका देख के शिकार करने वाला शेर हूँ मैं अब तू देख क्या करता हूँ तेरा जीजा ने मुझसे जादा तुझे एहमियत दी कि अब भाई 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 बोल के मेरे सर पे बैठा दिया था और अब अपने मुँ से ही उन्होंने खुद तुझे मारने के लिए बोल दिया है उनके एहसानों का तूने जो बद्ला चुखाया है ना अपना भाई होता तो क्या ऐसा ही करता तो सचाई कड़वी लग रही है तुझे बोलो मधू सुपह माधपूर के स्टेशन पर देखा था इसलिए कॉल किया भाई सत्या भाई का खून किया है अभी पता चला है मधू कौन सा एरिय बता है तुने माधपूर ए तु जीजू को कुछ मत बता ना मैं सब समाल लूगा तेरे भाई को मधू के लोगों ने मार डाला था लेकिन चायवाले को मैंने जूट बोला कि तेरे भाई को मैंने ही मारा है तुने पत्थर फिकवा के मुझे मारने की कोशिश की थी न तेरा वो प्लान मुझे पहले से ही पता था लेकिन सच यह है कि तेरे भाई को मैंने नहीं मरवाया बताओं तेरे भाई को किसने मरवाया है तू जानना चाहता है क्या गहूर क्या रहा है तेरे भाई को मारने का प्लान मैंने बनाया था लेकिन तेरे एक दुश्मन और है है जिसने मुझसे पहले ही तेरे भाई को मार डाला तु जानना चाहता है कौने वो दिखाता हूं ये देख अपने दुश्मन को ये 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 तेरे भाई का कातिल ले समय इसे तु ये अपने भाई का बदला लेना था ना ले ले पकार इसे मार तूने मारा क्यों मारा तुने अब क्या पूच रहे हो उस समय क्या हुआ था पता है तुझे तुने मेरे भाई को मारा था और कोवा में चला गया कि उसे होस्पिटल में अड़िट करके जैसे मंदर आया कि तब पता चला कि जिन लोगों को मार के तुम चले गए थे उनके लिए कोई भी गवाई देने के लिए तैयार नहीं था कि उसके बाद तीन दिन में ही मेरा भाई मर गया रिय बाई के मारने वालों को माण डालना था पर तुम लोगों से लड़ने केrek लिए मैरे पास हमत नहीं थी इसेरी मैन गावं के सारे खेद बेच कर गुंड़ों कुप लाकर तुझे भार डालने के लिए सोचा था पर तेरी जगयर तेरा भाई मारा गया कि वैसे क्या गल्ती की थी मेरे बाई ने क्यों उसे मार डाला इतने बुरे इंसान को मारना गलत है क्या गलत है क्या बोलना गलत है क्या गलत नहीं है तुने जो किया वह गलत नहीं है जितने भी मर गए हैं और जिन्होंने अपनों को खोया है उनको भी कैसा लगता है कितनी तकलीफ होती है यह मैं जानता हूं तेरी कोई गलती नहीं है क्योंकि मैंने भी वह दुख अपने दिल से जहला है जब साथ होते हैं तो उनके प्यार का एहसास हमें पता नहीं चलता मैंने जो गल्दी की उसके लिए मैं माफी नहीं मांगूँगा मेरी जान लेने का हग बस तुझे है और किसी को नहीं मार डल मुझे मार डल मुझे मार डल मुझे मार डल मुझे तुझा मुझे जान जान मुझे 嬲 NH implants मारु मुझे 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 मेरे जीजा होके उस्ती परवाज ज्यादा है इस दुनिया में जी के क्या करोगे जामार अब तुझे पता चलेगा कि मैं क्या हूँ अब देखो जीजा तुम्हारा चहता मर रहा है उसे मरता हुआ देख के तुम में मर जाओ झाओ नाओ , देखो झाओ झाओ हो प्रीजाज शुम्हार for you Mara Mara Mm uh jah jam tomorrow I Joe I जाओ यह क्या सर? आदमी की रूप में हजारों जानवार हैं उनका हमने आखिर क्या किया? यह तो अब बदल चुका है सुबह का भूला शाम को लौटा है तो उसे भूला नहीं कहते हैं